नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे भाई फ्लाइट से रिलेटेड, खास तौर से Gulf countries के बारे में, जिसमें दुबई फर्स्ट है, मस्कत आपको पता है, बहरीन, ओमान, कतर की फ़्लाइटें चालू हैं, कुवैत और सऊदी अरबिया। जी हाँ, कतर को छोड़ के 5 कंट्रीज़ हैं जो बंद फ़्लाइटें अभी करके बैठी हैं, आपको सबको पता ही है। और लोग सबसे ज़्यादा लोग दुखी हैं दुबई से रिलेटेड। जी हाँ भाई, दुबई क्या क्या आवागमन सबसे ज़्यादा है और लोग दुबई से छुट्टी आए हुए थे। सऊदी वाले तो बेचारे भूल भाल गए, वो तो अब इतना लफड़ा ही नहीं हो रहा। सच्चाई की बात यह है, यूएई की है सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंडिया का बिजनेस लोग वहीं पे करते हैं। एक्सपो 2020 आ रहा है, इससे रिलेटेड इंडियन सरकार ने कुछ हलचल की है। हलचल ही बोलेंगे इसको हम, फाइनल रिपोर्ट तो नहीं बोल सकते, क्योंकि भाई कोशिश ही कर सकती है सरकार भी, कोई ऐसे तो नहीं कि ऑर्डर दे दे कि फ्लाइट चालू करिए। डिटेल से हम बात करेंगे फ़्लाइटों के बारे में, फ़्लाइटों की टिकटों के बारे में, कब तक फ्लाइट वो ओपन होने की संभावना आपको लग रही है, डिटेल से जानेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए भाई, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लीजिए, फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो करके रखें ताकि हर रोज आपको विदेश से रिलेटेड नई नई अपडेट मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। आपको पता है भाई, इंडियन सरकार में काफ़ी सरकार में जो है सीटों को लेके या फिर मंत्रियों को लेके काफ़ी फेरबदल किया गया है। उसमें जो इंडिया का नेशन मंत्री थे पुरी साहब, उनको हटा के उनकी जगह ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं जो एमपी के सांसद हैं, उनको एविएशन मंत्री बनाया गया है। जी हाँ, तो देखते हैं भाई, नया नया मंत्री है, जवान मंत्री है, तो क्या पता खून में उबाल आ जाए, और उबाल आया भी है। सब Gulf countries के जितने भी इंडिया की एम्बेसी है वहाँ पे, Dubai, Qatar, Muscat, Bahrain, Kuwait वगैरह सब में, उनके जो इंडिया के एम्बेसडर हैं अलग अलग देशों में, सब के साथ में बैठ के मीटिंग की गई है। जी हाँ, और सब जो इंडिया के इंडियंस जो राजदूत हैं उनके साथ में इंडियन मंत्री, एमिनेशन मंत्री वगैरह इंडियन सरकार के मंत्री हैं, उनकी उनके साथ में मीटिंग हुई है। मीटिंग में ये बात रखी गई है कि भाई अब तो आपको उन अपनी अपनी सरकारों से बात रखें अपने पक्ष पे, क्योंकि इंडिया में कोरोना की पीक ख़त्म हो चुकी है, वैक्सीनेशन चल रहा है और कोरोना एकदम निम्न स्तर पे है। हालांकि इतनी बड़ी कंट्री है, 40-45 हज़ार आंकड़ा पर डे कोरोना केस के आने कोई बड़ी बात नहीं है, नॉर्मल सी बात है, इतने आंकड़े तो आएंगे, क्योंकि देश की जनसंख्या की भाई 135 करोड़ से ऊपर है, यानी 50 देशों की जनसंख्या इंडिया में अकेले में बैठी है, तो फिर आंकड़े तो उस हिसाब से आने हैं ना, कोई ज़्यादा नहीं है। तो उनको बोला गया है, उनके साथ मीटिंग हुई है कि भाई आप अपनी वहाँ लोकल सरकारें हैं, जैसे दुबई है, कुवैत है, सऊदी है, वहाँ पे आप बात करिए उन मंत्रियों के साथ में, उनको पूरी रियल स्थिति बताइए कि ये स्थिति है, आपकी कोई शर्तें हैं तो हम मान के और फ्लाइटें ओपन करिए, क्योंकि जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, सबके जॉब हैं, लोग परिवार से दूर बैठे हैं, वीज़ा पे छुट्टी आए थे, जिनके बिजनेस अटके पड़े हैं, तो उनकी कम से कम फ्लाइट करने के बारे में बात करें। जी हाँ, इसको एक आधार बनाया जा रहा है, फ्लाइटें जल्दी स्टार्ट हो जाएंगी। 20 तारीख के करीब आपकी वो एक त्यौहार भी बताया जा रहा है, ईद है शायद, ईद के बाद में फ़्लाइटें ओपन होने की संभावना है। बाकी 15 तारीख से बहुत सारी जो फ़्लाइटें हैं वो 15 तारीख से बुकिंग ओपन कर रही हैं। वो तो ओपन करनी है भाई, उनकी तो हम नहीं मानेंगे, क्योंकि उनको तो टिकट आप बुक करोगे तो उनको तो पैसा मिलेगा, तो वो तो टिकट बुक कर सकती हैं। बाकी सरकार की तरफ से वहाँ की जो सरकारें हैं जैसे दुबई, कतर, मस्कत, बहरीन, उनकी तरफ से कोई अपडेट ऑफिशियल नहीं आया। जी हाँ, कयास लगाए जा रहे हैं कि दुबई, ओनली दुबई की बात करें तो 15 तारीख से, 15 जुलाई से फ़्लाइटों का अपडेट आ सकता है, बिग अपडेट की हम सोच रहे हैं। और 21 जुलाई को अबू धाबी ने बता रहे हैं कि फ़्लाइटें स्टार्ट कर दी हैं। जी हाँ, ऐसी संभावनाएं जताई जा रही हैं, बाकी ऑफिशियल न्यूज़ नहीं आई अब तक। जी हाँ, और उसके बता दूं, उसके साथ में टिकटों का भी एक लगभग एक ओपिनियन निकल के सामने आया कि भाई टिकटों का कितना लगभग मान सकते हैं हम। तो मेरी जहाँ तक सोच है कि इधर जैसे राजस्थान, जयपुर, जैसे दिल्ली, यूपी, बिहार, हिमाचल, पंजाब, इस साइड में लगभग 30,000 के करीब टिकटों का भाव रहने वाला है। जी हाँ, अब कोची वगैरह उधर थोड़ा नज़दीक हो जाता है तो उधर टिकटें थोड़ी सस्ती हो सकती हैं, बाकी 30,000 के करीब आप टिकटें मान सकते हैं इंडिया से दुबई के लिए। ये टिकटों के भाव बताया जा रहा है, बाकी इसको हम फाइनली रिपोर्ट तो नहीं मान सकते कि भाई टीके वगैरह लगवा के तैयार रखिए। अभी बहुत सारे यूरोपीय देश हैं वो तो टीकों का प्रमाण पत्र के बिना एंट्री देना बंद है उनकी तरफ से। बाकी कोविड-19 वैक्सीनेटेड के बिना तो सभी देशों ने एंट्री देना ही बंद कर दिया, वो तो आपको बार बार समझाने की जरूरत भी नहीं है। टीके सब लगा के रखेंगे, जो भी उनकी कंडीशन एंड फॉर्मेलिटीज होगी वो आप पूरा करेंगे तो आपको फ्लाइटों का ऑप्शन मिल सकता है। बाकी बिग अपडेट आने वाली है नो डाउट 21 जुलाई से पहले पहले। हो सकता है 15 जुलाई को नहीं आए, हम एक बात मान के चलें कि त्यौहार है ईद के बाद में, या फिर 15 तारीख को अपडेट आ जाएगी भी फ्लाइटें उस दिन से स्टार्ट की जाती है इंडिया के लिए या एशियन कंट्रियों के लिए। इंडिया के लिए तो फ्लाइटें स्टार्ट हो जाएगी नो डाउट। पाकिस्तान की इनकी हम कह नहीं सकते क्योंकि उनका मसला अलग है, इंडिया का मसला अलग है। तो बस ये अपडेट आपको देनी थी। इसका सबसे बड़ा रीज़न है 2020 एक्सपो आ रहा है इंडिया का। मैंने आपको दुबई का पहले भी बताया था भाई, दुबई चाहता है कि हम नंबर 1 आए वैक्सीनेट के मामले में भी और वैसे भी सुरक्षा के मामले में, जो उसकी लिस्ट के अनुसार वो नंबर 1 की पोजीशन पे पहुंच चुके हैं। और वो चाहते हैं कि फिलहाल फ्लाइटें बंद करने का एक रीज़न और भी है, जहां तक मुझे लगा है कि वो अभी घोषणा हुई है, आपने देखा होगा कि 1 लाख लोगों को गोल्डन वीज़ा दिए जाएंगे। जी हाँ, अब गोल्डन वीज़ा देने का मतलब है कि बढ़िया अच्छे अच्छे अच्छी क्वालिटी के, जैसे दूध में से क्रीम निकालते हैं ना या मक्खन निकालते हैं, छाछ है फालतू का जो उसको छोड़ देते हैं। अलग अलग देशों से 1 लाख लोग अभी पहुंचेंगे यूएई में, जो अच्छे डॉक्टर्स होंगे, साइंटिस्ट होंगे, आर्टिस्ट होंगे, धावक होंगे, जो वीए का विकास कर सकें, वीए का नाम रोशन कर सके। जी हाँ, ऐसे लोगों को। और बाकी भाई जो नॉर्मल है बेचारे उनका तो कहना है कि आप समझ सकते हैं। तो ये अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। बाकी 100% रिपोर्ट आने वाली है पॉजिटिव फ्लाइट के बारे में, ये फाइनल है। बस ये अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ। जय हिंद, जय।